20 साल पहले ये सपना देखा था पर आप नहीं होते तो ये केवल सपना रहता ये कभी पूरा नहीं हो सकता था आपने ताकत दी आपने हिम्मत दी आपने होसला दिया और आपने जिम्मेवारी दी तो ये सम्रुद्धी महामार्ग हम लोग यहां पर कर पाए हिंदवी स्वराज्या चे सरस्थापक छत्रपती शिवाजी महाराज यानना मानाचा मुझरा करतो भारती या राज्य घटने चे शिल्पकार भारत रत्न दक्टर बाबा से बाम्बेड कर यानना मानवन्दान आर्पित करतो आज आपल्या मदे उपस्तित अखिल विश्वातिल सर्वाधिक लोकप्रिया नेते और आपल्या सर्वान से लाड़के प्रधार मंत्री आधरनिया नरेंद्र भाई मोधी जी माननिया गवर्नर सहेब राज्या से लोकप्रिया मुख्यमंत्री एकनाच शिन्दे जी आपल्या सर्वान से लाड़के नेते माननिया नितीन जी गड़करी मन्चावर उपस्तित राउसाइब दानवे जी डॉक्तर भार्ती ताई पवार चंद्रशेखर जी बावन कुले आणि याठिकाणी उपस्तित समोर्बस लेले सगले मंत्री जेश्ट नेते आणि उपस्तित सर्व नाकपूर विदरभातिल माजा भगीनी आणि बंधुन्दो आधर रणिय प्रधान मंत्री जी मैं सबसे पहले नाकपूर की जनता की और से आपका बहुत बहुत दिल से स्वागत करता हूँ हमारी ये बहुत मन से प्रार्थना थी कि हिंदुरुद्य समराट बाड़ा सब ठाकरे समरुद्धी महामार्ग का उद्घाटन केवल और केवल आपके हातों से होना चाहिए 20 साल पहले ये सपना देखा था पर आप नहीं होते तो ये केवल सपना रहता ये कभी पूरा नहीं हो सकता था आपने ताकत दी आपने हिम्मत दी आपने होसला दिया और आपने जिम्मेवारी दी तो ये समरुद्धी महामार्ग हम लोग यहाँ पर कर पाए बहुत कम लोगों को उस समय यकीन था कि इस प्रकार का रास्ता बन सकता है लेकिन एक व्यक्ति था जो पहले दिन से मुझे पर यकीन रख कर इस पर काम कर रहा था और उस व्यक्ति का नाम है उस समय के मेरे मंत्री मंडल के मंत्री और आज के मेरे मुख्य मंत्री एकनाच शिंदे जी जो पहले दिन से रास्ते पर उतर कर इस सारे मार्ग के लिए काम करते रहे हमने सारे जन प्रतिमिदियों को सारे पारिटियों को एकत्रित किया सारे पत्रकारों को एडिटर्स को एकत्रित किया उनके सामने हमने इस संकल पना को रखा उनके जितने सवाल ते सवालों का जवाब दिया और उसके बाद हमने इसकी शुरुवात की सबसे पहले भूमी आध पुरून विशेता उसके लिए काफी राशी चाहिए थी कोई बैंक देने को तैयार नहीं थी प्रदान मंत्री जी हमारे आपर सिगनेचर की क्योंकि उस समय के उनके नेता गाउ में जाकर विरोध करते थे उन्होंने गाउ में जाकर सभा ली और कहा एक इंच भी जमीन मत दीजिए पंद्रा दिन में उस गाउ की एक-एक इंच जमीन हमको लोगों ने दी और एकनाजी ने स्वयम जाकर वहाँ पर सिगनेचर की और हमने पूरा सम्रुद्धी महामार्ग का अधिगराण यहाँ पर किया और साथ-साथ एक नया मॉडल तयार किया जिसमें हमने हमारी MSRDC को 50,000 करोड के भूमिया मुंबई के प्लॉट्स यह हमने उनको दिये उनका नेटवर्थ बढ़ाया और लैंड सिक्यूरिटाइजेशन मॉडल पे सबसे पहले पैसा जमा किया सारी बैंकों को बुलाया सबसे पहले एक नया मॉडल तयार किया जिसमें हमने हमारी MSRDC को 50,000 करोड के भूमिया मुंबई के प्लॉट्स यह हमने उनको दिये उनका नेटवर्थ बढ़ाया और लैंड सिक्यूरिटाइजेशन मॉडल पे सबसे पहले पैसा जमा किया सारी बैंकों को बुलाया सबसे पहले SBI ने 8,000 करोड रुपे हमको दिये और उसके बाद सारी बैंकों ने पैसे दिये पैसी की कोई कमी नहीं पड़ी आज 50,000 करोड रुपे का ये महामार्ग तैयार हुआ है और प्रदानमंत्री जी आपने जो नया लैंड की सिक्यूरिटाइजेशन का मॉडल लाया है और मॉनेटाइजेशन का मॉडल लाया है मैं दावे से कहता हूँ आने वाले दो साल में इस महामार्ग से 50,000 करोड रुपे हमको मिलेगा जो अन्न इंफरस्ट्रक्चर पर हम लगाएंगे इतना जबरदस्त ये मॉडल तैयार हुआ है और एक चीज़ का उलेक मैं करना चाहता हूँ आपने भारत को गती शक्ती नाम की एक ऐसी योजना ती है जो विश्व की सबसे अच्छी योजना है सबसे थौटफूल सबसे कलपना शक्ती की योजना है जो भारत के चित्र को बदलेगी गती शक्ती का एक उधारण ये महामार्ग भी है इस पर रोड बना है इसमें हमारे पास रेलवे के लिए जगह हमने रखी हुई है इस पर हम लोग सेमी हाइ स्पीड कारगो टेन चलाना चाहते है उसकी पूरी जगह हमने अधिकरेत करके रखिये इसमें हमने मल्ती उटिलिटी क्वारेड sweetness टेयार किया है इस multi utility corridor में मैं भारत सरकार का और आपका अभारवेच करूँगा 2017 में हमने आपसे निवेधन किया कि इसके उपर gas pipeline बने आपने gas pipeline का काम शुरू किया 80% gas pipeline का काम हो गया महाराष्ट के 20 जिलों में सीधा gas, CNG, उद्योगों के लिए और vehicles के लिए अब इस pipeline के माध्यम से पहुचेगा साथ-साथ हमने petroleum product pipeline की भी मांग की है वो भी पूरी होगी इसके साथ-साथ जो undersea cable है जिसके कारण data center की ecosystem तयार होती है वो पूरा undersea cable हम इसके माध्यम से ला रहे है जिसके कारण पूर एक शेत्र में हम लोग data centers तयार कर पाएंगे और साथ-साथ transmission की HVDC line भी यहीं पर पड़ेगी उसका भी corridor हमने तयार किया है 1500 MW बिजली generation की भी solar में विवस्ता की है तो कुल मिला कर गती शक्ती का एक बहुत बड़ा उधारण यहाँ पर हमने किया है और अब आपने जो योजना दी है इस सो उसको और हम और समरुद्ध करेंगे मैं इस निमित्त से आपको इतना ही निवधन करना चाहता हूँ आने वाले दिनों में क्योंकि आज आपने और गड़करी जी ने और नई सवगा अथन को दी है यहाँ पर हमारे railway stations इतने सुंदर हो रहे है अब rail connectivity है road connectivity है high speed rail भी होने वाली है और उसके साथ साथ आपके ही आशिरवात से अगले एक मेने में नाकपूर एयरपोर्ट के भी भूमी पुजन के लिए हम आपको बुलाने वाले है तो सारी multi-model connectivity यहाँ पर होगी तो मैं ऐसा मानता हूँ कि आज 14 जीने हमने JNPT port से जोड़े और हमारे मुख्यमंत्री जी गडचिरोली और गुंदिया को भी जोड़ने जा रहे है तो पूरा महाराष्टर ये port-led development का एक नया model इस महामार्ग के माध्यम से करेगा और माननियम प्रधान मंत्री जी मैं इस समय कुछ लोगों का उल्लेक जान बुचकर करना चाहता हूँ विशेश रूप से इस महामार्ग को बनाते समय हमारे राधेशा मोपलवार होंगे ये हमारे मनोच सवनिक होंगे हमारे प्रविण प्रधेशी होगे हमारे गायकवाड होगे मैं जिनके नाम का उल्लेक नहीं कर पाया उनकी माफी मांगता हूँ पर इस टीम ने जो काम किया है वो बहुत जबरदस्त काम इनोंने किया है और इनके कारण ये माहामार्ग हो पाया है और अगले पादान पर नाकपूर से गोवा इसी प्रकार का माहामार्ग जो मराठवाला, वेस्टन माराष्ट और विधर्प को इंटिग्रेट करेगा इसकी भी संकलपना हमने तैयार की है मैं आपका बहुत विशेश आभार मेरा समय समात्थ हो चुका है फिर भी मैं इसलिए मानना चाहता हूँ कि आपकी गती लोगों के ध्यान में आनी चाहिए आज जो दो प्रोजेक्ट हो रहे है मेट्रो फेस टू और नाग नदी का जो आज सवर्धन का हम कारेक्रम कर रहे है हमारी पिछली सरकार में हमने ये दोनो प्रोजेक्ट भेजे थे आपने फास्ट रैक पर रखे थे कुछ क्वेरीज आई थी बीच में सरकार बदल गई धाई साल में उन क्वेरीज का जवाब भी पिछली सरकार ने नहीं दिया और जैसे ही सरकार बदली हमने क्वेरिस पूरी की प्रधान मंत्री जी मैं आपके कारायले में गया और आपके कारायले में जाकर प्रधान मंत्री कारायले को मैंने बिंती की हमने क्वेरिस पूरी की है आपके कारायले ने मात्र 35 दिनों में ये सारे दोनों प्रोजेक्ट को पूरा कंप्लिट करके कैबिनेट की मान्यता देकर आज उसका भूमी पुजन हो रहा है ये मोडी सरकार है, ये गती है और ये डबल इंजिन सरकार है अगर डबल इंजिन सरकार नहीं बनती तो शायद अगले और कुछ सालों तक queries में satisfy नहीं होती और ये कारेक्रम भी नहीं होते मैं बहुत बहुत आपका आभार वेक्ट करता हूँ प्रधान मंत्री जी आपका प्यार नाकपूर पर विदर पर ऐसा ही बना रहे, A.M.J.C. सोगात आपने हमको दी है, वंदे भारत ट्रेन आपने दी है इन सब के लिए, इन सभी के और से मैं आपको बहुत बहुत आपका आभार विक्ट करता हूँ और अपने शब्दों को विराम देता हूँ जै हिन, जै महाराष्ट्र, जै भारत, वंदे मात्रा आपको बहुत आपको झापको प्यास